नमस्कार, आज एक लेकर आई हूँ स्टोरी, एक true twin flame true story जिसमें कि दोनों का REUNION हुआ है। तो देखिए किस तरह से divine masculine twin flame journey में आते हैं और किस तरह से डिवाइन फेमिनाइन जो है अपना पहला एक्सपीरियंस करती है देजावू वाला। जी हाँ, देजावू एक फ्रेंच वर्ड है जिसमें ये होता है कि ये तो फर्स्ट टाइम पहले भी हो चुका है, ये फर्स्ट टाइम नहीं है जो हो रहा है। तो इस तरह से उनके साथ हुआ और वो अपना एक्सपीरियंस ये बताती हैं कि पहले तो मैं काफ़ी हेट्रेड फीलिंग में थी कि मुझे नहीं पसंद था ये व्यक्ति <laughs> ठीक है, फिर धीरे धीरे एक अजीब सी फीलिंग होने लगी और जिसमें कि the dark night of the soul भी देखने को मिला, जिसमें कि उनका एक मिलना और मिलते समय बहुत अच्छा ना लगना, लेकिन हाँ हमेशा कुछ ना कुछ सोचते रहना, चाहे वो नेगेटिव ही सही। तो इस तरह से वो फिर धीरे धीरे उनके साथ जब वो अलग हुए तो उसके बाद उनको रिमाइंड हुआ कि सरेंडर नाम की भी कोई चीज़ होती है। पहले वो क्लिंगी होती रही, उसके बाद काफ़ी पैशनेट होते रहे और बीच-बीच में मिलते भी रहे। आगे वो बताती हैं कि ऐसा तो मेरे साथ पहले कभी हुआ नहीं जिस तरह की फीलिंग्स इस तरह से हो रही थी उनके साथ किसी एक रिलेशनशिप में, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा रोई भी थी इस समय में और नहीं समझ में आ रहा था कि क्या करें। ये पता था कि सरेंडर करना है, सो इसीलिए उन्होंने अपने बाजू पर सरेंडर का टैटू बनवा लिया। सरेंडर का टैटू इसलिए बनवाया कि हर समय देखती रहे कि हम्म, मुझे सरेंडर स्टेज में रहना है। तो इस तरह से वो अपने आगे बढ़ती चली गई, फिजिकली मेंटली स्ट्रांग होती चली गई। लेकिन बीच-बीच में बैक गियर भी मारते हैं स्पिरिचुअल जर्नी में, ट्विन फ्लेम जर्नी में। तो उनका ये जो एक लेंथ था सेपरेशन टाइम पीरियड का, ये काफ़ी लंबा रहा, जिसमें कि इनको काफ़ी तकलीफ़ों का भी सामना करना पड़ा, जिसमें कि वही मैं बताती हूँ फाइनेंशियल क्राइसिस भी आती हैं, तो वो सारी चीज़ें आती हैं। एंसेस्ट्रल हीलिंग भी उन्होंने इसी वजह से की, और साथ ही साथ उनका चाइल्डहुड वुंड्स जो थे ना, वो भी उनके आ, उस तरफ उनको समझ में आने लगा, यानी कि वो अकल्ट साइंस में जाने लगी और अपने आप को प्रेम करने लगी, साथ ही साथ अपनी कंपनी को, मतलब अपनी कंपनी को पसंद करने लगी। जितना उनको ये बार बार लगा कि मैं दूसरी तरफ जा रही हूँ, ये ऑटोमेटिकली होता चला गया। ये तब हुआ जब एक बार वो दो साल पहले मुझसे मिलने के लिए आई। जब मिलने मतलब <laughs> ए, बात हुई, कंसल्टेशन लिया, तो उसके बाद से उन्हें लगा कि कुछ ना कुछ तो है कि मैं खुद ही कर लूँगी। तो हर बार रीडिंग के बाद वो यही कहती थी, अब मैं खुद कर लूँगी, अब मुझे गाइडेंस की शायद ज़रूरत नहीं पड़ेगी। मैं भी यही कहती थी, यस ऑल द बेस्ट, ना पड़े तो ज़्यादा ही अच्छा है। तो धीरे धीरे उन्होंने इनर डायलॉग्स अपने लिए बहुत अच्छे बोलने शुरू करे, जिससे कि धीरे धीरे उनका असेंशन पीरियड तो अच्छा चलता गया, लेकिन बार बार गाइडेंस के लिए भी आना पड़ता था। कारण वही जो मैं कह रही हूँ कि बार बार पीछे हो जाती थी वो। तो डिवाइन प्लान उनको समझ में आ रहा था, सम टाइम नहीं समझ में आ रहा था। यानी कि एटीन मंथ में जाके उनको थोड़ा लगा कि अब मैं गाइडेंस मुझे अलग से लेने की ज़रूरत नहीं है, मेरे अंदर ही गाइडेंस है, मैं अपने आप को संभाल सकती हूँ। लेकिन उसके बाद इन दोनों का डिवाइन मस्कुलाइन एंड फेमिनाइन का एक तरह से फिर से यूनियन हुआ। यूनियन जिसे मिनी REUNION कहते हैं। और उसके बाद वो दोनों ने एक दूसरे से सारी बातें शेयर की, लेकिन एक दूसरे के जो कन्फ्लिक्ट्स थे वो फिर से सरफेस पर आए। सरफेस पर आए यानी कि 18 महीने के बाद जो एक बार फिर से 6 महीने के ये मिले, 6 महीने में जो मिनी REUNION हुआ उसमें भी on off on off on off चलता रहा। जी हाँ, आपको भी लगता है कि ट्विन फ्लेम जर्नी वाकई वियर्ड है, समझ में नहीं आता क्या है। कई बार लगता है तो ये तो Soulmate है, कई बार लगता है नहीं ट्विन फ्लेम ही है। ट्विन फ्लेम को कई बार हम मानते हैं कि बहुत ही सिमिलर चीज़ें होंगी, सेम थॉट सेम, लेकिन उतनी ही पोलैरिटीज़ रहती हैं। लेकिन क्या है ये पोलैरिटीज़, किस तरह से हम रीयूनाइट हो सकते हैं जिस तरह से इन लोगों का REUNION हुआ है। अगर आप जानना चाहते हैं तो स्क्रीन पे दिखाए नंबर पर मैसेज करें, पता करें फीस स्ट्रक्चर क्या है, किस तरह से आप गाइडेंस ले सकते हैं। तो फिर इस तरह से वो बीच-बीच में गाइडेंस लेती रही, बार-बार सरेंडर को, अपने टैटू को देखती रही और समझ आते रहा उनको कि मुझे बैलेंस होना है। तो इस तरह से वो धीरे-धीरे फील करती चली गई कि ट्विन फ्लेम जर्नी क्या है, डिवाइन फेमिनाइन सीरियसली है क्या। बार बार उन्हें ये लगा कि नहीं, मैं ट्विन फ्लेम जर्नी में नहीं हूँ, ऐसा कुछ नहीं होता है और ये व्यक्ति सही नहीं है। लेकिन उनका ये पूरा ध्यान था कि मुझे तो समर्पण स्टेज पर ही रहना है, समर्पित हो जाना है। समर्पित का मतलब है ठीक है हंड्रेड परसेंट मैंने उन पर छोड़ दिया, ये वाली बात। अब बात यहाँ पर आती है कि REUNION हुआ तो कैसे हुआ। जिस तरह से उन्हें बार बार लग रहा था कि मैं एक डिवाइन फेमिनाइन एनर्जी में हूँ, लेकिन कभी कभी डीएम एनर्जी भी इन्वोक हो जाती है, वो ज़्यादा हो जाती है, जिसमें कि ईगोइस्टिक होना आ जाता है। लेकिन धीरे धीरे उन्होंने मेरी गाइडेंस के थ्रू धीरे धीरे अपने आप को बैलेंस करना शुरू करा और फिर उन्हें समझ में आया कि हाँ, ये जर्नी बहुत ही कुछ सिखा रही है और बिना सिखाए हुए आपको इस जर्नी से बाहर नहीं निकाला जाएगा। तो जब ये धीरे धीरे समर्पण हुआ तो फिर उनका जो REUNION है वो प्रॉपर तरीके से हुआ। जब उन्हें शादी का ऑफर आया डिवाइन मस्कुलाइन से ही, लेकिन कब कब हो गई शादी? शादी इनकी फाइव फाइव पोर्टल के तुरंत बाद हो गई। और फिर मैंने कहा कि ये भाई आपने मुझे बताया क्यों नहीं, दो साल से गाइडेंस ले रहे थे, दो महीने से गायब कहाँ हो गए थे? तो कहते हैं मैम अचानक से ये प्रपोज कर दिया इन्होंने और फिर क्या कहते हैं हमारी शादी हो गई। अब जब शादी हो गई तो मैंने कहा भूल गए थे? कहते हाँ, मैं मैं खुशी में ही इतना रम गई थी कि मैं भूल ही गई थी, मैं तो मैं तो हर दुनिया को भूल गई थी। लेकिन हाँ, लेकिन आपका याद था कि हाँ आपसे गाइडेंस ली थी, बात करनी है। तो जब जैसा टाइम मिला तो मैंने आज से फिर से गाइडेंस ले ली। तो अभी कल ही उनसे बात हुई है जिसमें कि उन्होंने ये सब अपनी स्टोरी बताई। बाकी अपना प्राइवेसी को रखने के कारण उनका नाम, स्थान, डेजिग्नेशन कुछ भी नहीं बता रही हूँ, बस साल भी नहीं बता रही हूँ। बस उन्होंने ये टोटल बताया कि इतना बता दीजिएगा कि हाँ 18 मंथ्स तो हमें इस तरह से लगे सुनने समझने में, ट्रिगर होने में। और the dark night of the soul सबसे पहले डिवाइन फेमिनाइन एनर्जी को आया, जिसमें इन्हें ये पता था कि सब कुछ ना भगवान पर छोड़ देंगे ना तभी कुछ होगा, मेरे बस में जो नहीं है, जो मैं कंट्रोल नहीं करती, कंट्रोल नहीं कर सकती वो मैं करूँगी, क्योंकि वो किसी एक स्पिरिचुअल संस्था से भी मुझसे आने से पहले पाँच सात साल पहले से जुड़ी हुई थी, तो इसलिए उन्हें ये ये बातें ऑलरेडी थोड़ी बहुत पता थी। लेकिन twin flame जर्नी में आने के बाद उन्हें लगा कि ऐसी भी कोई जर्नी होती है जो जो रिलेशनशिप वाइज भी होती है, शादियाँ भी होती हैं, REUNION भी होता है और स्पिरिचुअलिटी को भी लिए हुए होती है। तो अब तक इन्हें वैसे ही पता था कि थ्री डी मतलब भाई शादी बच्चे और स्पिरिचुअलिटी मतलब इन सबको छोड़ देना और अपना आ, साधु वाली बात है ना। तो लेकिन ये दोनों ही चीज़ क्या करती है, twin flame जर्नी में ही होती है। तो ये चीज़ उन्हें जब समझ में आई तब फिर वो वीडियोस के थ्रू मेरे पास आई। तो तब जो यह है इनकी शादी अब इनकी मई में यानी कि फाइव फाइव पोर्टल के बाद हो चुकी है। अब वो काफ़ी अच्छा काम कर रहे हैं, सोशल रिफॉर्मर हैं, बस ये बता देती हूँ, सोशल रिफॉर्मर हैं दोनों, और दोनों ही बहुत ही अच्छा काम शुरू कर चुके हैं। अभी इनका बच्चों के लिए कोई इनका इरादा नहीं है, ये दोनों कपल जो है ये ऐसा भी नहीं चाहते हैं कि हमारे अपने बच्चे हों, बस ये ये चाहते हैं कि हम दुनिया को ही अपना सर्वस्व माने और अपना जो सोल पर्पस है वो प्रॉपर तरीके से करें। क्यों? क्योंकि कहते हैं, वो कह रहे हैं कि हमने पहले ही ऑन ऑफ सिचुएशन में, dark night of the soul में बहुत टाइम वेस्ट कर दिया है, बच्चे पैदा करने और पालने में फिर पाँच सात साल और निकल जाएँगे, इस टाइम को हम इस काम में नहीं यूज़ करना चाहते हैं। तो सबकी अपनी अपनी मर्ज़ी है, आप ये नहीं कह सकते कि अरे ये कैसे twin flame है जो बच्चे नहीं करना चाहते, नहीं करना चाहते, सबकी अपनी अपनी चॉइस है, पर्सनल चॉइस है, उसमें हम किसी जज नहीं कर सकते। तो ये है आज की ट्रू twin flame स्टोरी जिनका REUNION अभी फाइव फाइव पोर्टल के तुरंत बाद ही हुआ है, जिसे थ्री डी में शादी होना कहेंगे, ये हुआ है। अब आगे आपका भी REUNION हो इसी आशा के साथ वीडियो को विराम देती हूँ। और लेकिन आपने भी सरेंडर स्टेज में रहना है। आप ही बताइए कि ये जो इनकी स्टोरी थी, इससे डिवाइन फेमिनाइन की स्टोरी से आपने क्या सीखा? क्यों? क्योंकि इधर देखिए डिवाइन मस्कुलाइन जो इनके हैं, इन्होंने भी मुझसे टू टाइम्स बात की है कि मैडम क्या ये वाकई सच में होता है? क्योंकि जब डिवाइन फेमिनाइन के अंदर डिवाइन मस्कुलाइन एनर्जी ज़्यादा हो गई थी तो इनके अंदर डिवाइन मस्कुलाइन के अंदर डिवाइन फेमिनाइन एनर्जी इन्वोक हो रही थी, जिस वजह से इन्होंने टू टाइम्स मुझसे गाइडेंस लिया कि मैडम अब वो रन कर रही है कि क्या हो रहा है। तो हाँ, ऐसा होता है, रनर चेजर बन जाता है, चेजर रनर भी बन जाता है, समटाइम दोनों ही रनर बनते हैं। तो दोनों ही हर स्थिति में जो ये स्थिति होती है ये थोड़ी खतरनाक हो जाती है, यानी कि बीच में सेंटर पे आप नहीं आ पाते हो, अलाइन नहीं हो पाते हो। लेकिन धीरे धीरे जब फाइनली REUNION हो जाता है तब आप अपने मेन उद्देश्य की तरफ लगते हो, जैसे कि ये दोनों लगे हैं। तो इन्हें भी आप आशीर्वाद दीजिए, और मेरा तो आशीर्वाद है ही, आप सबके साथ भी है कि आप लोग भी अपने इस, इस, इस स्टोरी से आपने जो भी कुछ सीखा वो मुझे बताइएगा कि क्या सीखा और क्या वाकई आप अप्लाई करने चाह रहे हैं कि नहीं। तो ठीक है, आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।